यूएस और इजिप्ट की ट्रिप से वापस आने के बाद मोदी जी ने बीजेपी प्रेसिडेंट जेपी नड्डा से पूछा कि यह बताओ भाई इंडिया में चल क्या रहा है। नड्डा जी ने मुस्कुरा के कह तो दिया कि सब चंगा सी, मगर
Gunfire and explosions in state of Manipur.
Clashes between the majority Meiteis and the Kuki tribals.
Government has issued shoot at sight order.
More than 100 people have so far lost their lives.
And at least 35,000 forced from their homes.
कुछ आईटी सेल वालों को यह बात सुनकर हैरानी होगी, लेकिन Manipur इंडिया का ही एक अटूट हिस्सा है और जहां फ्लाइट आपको अमेरिका और इजिप्ट से बहुत पहले ही पहुंचा देगी, उसी जगह पिछले दो महीनों से ऐसा कांड चल रहा है, ऐसा गेम चल रहा है कि अब उससे इंटरनेशनल हेडलाइंस बन रही हैं। ऑब्जर्वर्स का तो यह कहना है कि स्टेट में एक तरीके का विभाजन, एक पार्टीशन हो चुका है मैतई और कुकी कम्युनिटीज के बीच में। सौ से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, हजारों घर जल चुके हैं इंक्लूडिंग एमएलएस के, और पचास हजार के ऊपर के संख्या के लोग डिस्प्लेस हो चुके हैं। हजारों रेफ्यूजी कैंप में रेफ्यूजीज की तरह, माने इंटरनेशनल कोई रेफ्यूजी की तरह अपनी जान बचाकर बस जीने की कोशिश कर रहे हैं। Manipur आज सिविल वॉर की कगार पर बिल्कुल खड़ा हुआ है। हजारों ऑटोमेटिक राइफल्स लूटी जा चुकी हैं। पुलिस, पैरामिलिट्री और आर्मी के होने के बावजूद सिचुएशन कुछ खास कंट्रोल में नहीं आई है। उल्टा आर्मी ही खुद कह रही है कि वो ऐसे कंडीशंस में ऑपरेट नहीं कर सकती है। वो अपने आप में एक स्टोरी बन चुकी है कि कैसे हमारी आर्मी उस एरिया में हेल्पलेस है, उसके बारे में भी समझाएंगे। मेरा स्टेट जल रहा है, मेरी कौम कहती है। ओलंपिक मेडल विनर ने आवाज उठाई अपने स्टेट के बारे में, पर Modi ji Olympic medal winners के बारे में कहां सुनते हैं आजकल। इस मामले में देश के प्रधानमंत्री दो महीनों से चुप्पी साधे हुए हैं। सोशल मीडिया पर हाइपर एक्टिव होने के बावजूद एक ट्वीट नहीं, एक देश के प्रति संदेश नहीं। ऐसा क्यों? स्टेट की जनता ने इंतजार किया कि शायद चलो मन की बात में मोदी जी Manipur के बारे में कुछ तो कहेंगे, कुछ तो दिलासा देंगे, मगर जब एक शब्द भी नहीं कहा इस बारे में तो लोगों ने
मन की बात, मन की बात।
मैतई और कुकी कम्युनिटीज, उनके लीडर्स, सिविल ग्रुप्स ऑलमोस्ट किसी भी चीज पर अग्री नहीं करते हैं, पर एक ऐसी चीज है, शायद एक ऐसी चीज है जिस पर वो पूरी तरीके से सहमति रखते हैं कि Manipur कितना भी चीख ले, मोदी जी, दिल्ली सरकार को और शायद हिंदुस्तान की जनता को घंटा फर्क नहीं पड़ता है कि उस स्टेट पर क्या हो रहा है। लेकिन Deshbhakt के मेंबर्स ने हमें यह बात बिल्कुल साफ कर दी कि इस प्लेटफॉर्म पर, Deshbhakt प्लेटफॉर्म पर Manipur की आवाज तो उठनी होगी। तो पहले हमने इस विषय पर एक डिटेल्ड इंटरव्यू किया था और आज हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि Manipur में आखिर चल क्या रहा है, इस कॉन्फ्लिक्ट की जड़ें कितनी गहरी हैं और कैसे इस स्टेट में Biren Singh की सरकार ने आग में घी डालने का काम किया है, कैसे ये डबल इंजन सरकार का सबसे बड़ा शायद फेलियर रहा है आज तक का, और क्या सिचुएशन वापस नॉर्मल आ सकती है और अगर हां तो कैसे।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
ज्योग्राफी, डेमोग्राफी और हिस्ट्री, इन तीनों चीजों के बगैर Manipur का आज का सिचुएशन समझना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। Manipur का मैप देखिए, ये एक पॉलिटिकल मैप है और इसको देखने से दो चीजें साफ हो जाती हैं। First of all, of course, Manipur देश के एक्सट्रीम नॉर्थ ईस्ट एरिया में है और ये कि म्यांमार के साथ इसका एक लंबा बॉर्डर शेयर होता है। अब ये रहा Manipur का फिजिकल मैप। इस मैप से यह साफ हो जाता है कि Manipur में दो डिस्टिंक्ट जियोग्राफिकल फीचर्स हैं। स्टेट के बीचों बीच है एक वैली और इसके इर्द गिर्द है पहाड़। बीच की इंफाल वैली स्टेट का लगभग 10% लैंड एरिया कवर करता है, सिर्फ 10%, और जो हिल्स हैं वो बाकी का 90% कॉन्स्टिट्यूट करती है। सबसे बुनियादी डिवाइड Manipur की इसी ज्योग्राफी से आती है। समझाता हूं कैसे। वैली में पॉपुलेशन डेंसिटी हिल्स के मुकाबले काफी ज्यादा है। वैली में एरिया 10% मगर पॉपुलेशन लगभग 60%। हिल्स में एरिया 90% लेकिन पॉपुलेशन करीबन 40%। पर वैली और हिल के बीच में ये जो विभाजन, ये जो डिवीजन है, ये बस इसकी शुरुआत है। अब आप आंकड़े देखिए, नंबर्स देखिए, ये कोल्ड नंबर्स है, इस पे कोई डिबेट नहीं है। क्लीन ड्रिंकिंग वाटर की फैसिलिटी ज्यादा कहां मिलेंगी? Imphal valley. Clean cooking fuel कहां मिलेगा? Imphal valley. हेल्थ केयर आपको कहां मिलेगा? Imphal valley. न्यूट्रिशन बेटर कहां मिलेगा? Imphal valley. इंडस्ट्री ज्यादा कहां है? इंफाल वैली। ठीक है, यहां तक टूरिज्म इंडस्ट्री जो Manipur के लिए इकोनॉमिकली काफी इंपॉर्टेंट है, वो भी ज्यादातर इंफाल वैली तक ही सीमित रहती है। अब ऐसे जियोग्राफिकल सिचुएशन में एक इकोनॉमिक डिस्पैरिटी, एक इकोनॉमिक डिवाइड अक्सर आता है, इसमें भी कोई अचंभे की बात नहीं है। अब वैली में जमीन उपजाऊ है, खेती ज्यादा वहां होती है, प्रोडक्शन ज्यादा वहां होती है। अब जाहिर सी बात है कि ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी और बेटर फैसिलिटीज वहां होंगी वैली में। पर यह जियोग्राफिकल और इकोनॉमिक डिवाइड एक डेमोग्राफिक और सोशल डिवाइड भी क्रिएट कर देता है, और अगर सरकार इस पर ध्यान ना दे, इसी से सोशल टेंशन बाद में जाकर बनता है। स्टेट की टोटल पॉपुलेशन में अराउंड 60% मैतई है और 40% है नागा और कुकी। मगर यह पॉपुलेशन इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। वैली की पॉपुलेशन में 90 टू 95% मैतई है और हिल्स में 90 टू 95% पॉपुलेशन कुकी और नागा कम्युनिटीज कॉन्स्टिट्यूट करती है। यानी मैतई कम्युनिटी के पास बेटर फैसिलिटीज है, बेटर एम्प्लॉयमेंट है और पॉपुलेशन के हिसाब से ज्यादा पॉलिटिकल पावर भी है। Very important to note, Manipur assembly में 60 में से 40 सीटें मेजॉरिटी मैतई के पास है। पर हम में से शायद किसी को भी यह पता नहीं होगा कि यह ऐसा डेमोग्राफिक डिस्ट्रीब्यूशन है क्यों। यानी ज्योग्राफी क्लास के बाद एक छोटा सा हिस्ट्री सेशन जरूरी है समझने के लिए कि आज ये स्टेट जल क्यों रहा है। historical सोर्सेस के मुताबिक हजारों साल पहले Meitei community present day north Myanmar के इलाके से आकर इंफाल वैली में सेटल होती है। इन्होंने सदियों से इंफाल वैली पर राज किया। पहले मोस्टली अपने खुद के इंडिजिनस रिलीजन सनमही को फॉलो किया और फिर 1730s में हिंदू धर्म में इनको कन्वर्ट किया गया, जब Manipur के राजा खुद हिंदू धर्म अपनाते हैं।
अर्ली 1800s में बर्मा ने Manipur पर इन्वेड किया, पर उसी के तुरंत बाद अंग्रेजों ने भी इन्वेड कर दिया उस इलाके पे, Manipur को अपने एम्पायर का एक हिस्सा धीरे-धीरे बना दिया। 1949 में Manipur के राजा ने एसेशन के डॉक्यूमेंट साइन किए और Manipur इंडिया का एक यूनियन टेरिटरी बन गया। हालाँकि कंट्रोवर्सी इस बात पर भी है कि राजा ने Manipur के लेजिस्लेटिव काउंसिल से परमिशन नहीं ली थी, और इसी बात से शुरुआत होती है Manipur की काफी हद तक powerful secessionist, separatist, militant movement. और हिस्टोरिकली अगर आप देखें तो ऑलमोस्ट सारी यहां की कम्युनिटीज में मिलिटेंट ग्रुप्स रह चुके हैं, सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स रह चुके हैं और कुछ तो आज तक भी हैं। पर इस शॉर्ट हिस्ट्री से जो एक बात सामने आती है वो ये कि मैतई कम्युनिटी का इंफाल वैली में काफी टाइम से पॉलिटिकल कंट्रोल रहा है, इंफ्लुएंस रहा है। जैसे हर राजा और हर किंगडम की कोशिश रहती है, मैतई किंगडम्स ने भी यही कोशिश की थी कि अपने चारों तरफ के ये जो पहाड़ हैं, जो हिल्स हैं, ये जो इलाके हैं, इन पर भी अपना कंट्रोल वो जमाने की कोशिश करे। और तभी से वैली बेस्ड मैतई लोगों का और हिल बेस्ड ट्राइब के बीच में तनाव रहा है। तो ये तनाव आज का नहीं है, ये देश के आजादी से बहुत पहले से है। पर आखिर ये हिल बेस्ड ट्राइब्स है कौन, इसको भी समझना जरूरी है, क्योंकि ये ट्राइब एक नहीं है, कुल 33 ट्राइब्स रिकॉग्नाइज्ड हैं। और इन ट्राइब्स को ब्रॉडली कैटेगराइज किया जाता है दो में, नागा कम्युनिटी और कुकी जोमी मीजो या चिन कम्युनिटी। हम इस वीडियो में कुकी कम्युनिटी उनको बुलाएँगे, ज्यादातर Manipur में यूजुअली कुकी ही बुलाया जाता है, मगर याद रखिए कि ये एक लार्जर कम्युनिटी है जिनमें अलग-अलग एरियाज में अलग-अलग नाम, अलग-अलग पहचान भी है। नागा ट्राइब्स स्टेट के नॉर्थ वाले हिल्स में रहते हैं और कुकी साउथ में रहते हैं। दोनों कम्युनिटीज हिस्टोरिकली सेमी नोमैडिक रहे हैं, यानी सेटलर होकर विलेजेस भी बनाते हैं और झूम कल्टीवेशन यानी स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन का भी इस्तेमाल करते हैं। दोनों करीबन 150 साल पहले क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट होते हैं और ये कम्युनिटीज Manipur के हिल डिस्ट्रिक्ट्स को अपना जमीन, अपना घर मानते हैं। इनका बहुत ज्यादा अटैचमेंट होता है हिल्स के साथ। नागा और कुकी कम्युनिटीज के बीच में भी काफी क्लैशेस हो चुके हैं हिस्टोरिकली, मगर दोनों ही ये मानते हैं कि Manipur में मैतई का डोमिनेशन कुछ ज्यादा ही बढ़ रहा है। मगर काफी सारे मैतईज उल्टा ये मानते हैं कि भाई उनका जो वर्चस्व है, उनकी जो इंपॉर्टेंस है वो कम हो रही है, और यही बनती है basis of the clash. Meiteis का यह कहना है कि वो अपने ही स्टेट में एक धीरे-धीरे माइनॉरिटी बने जा रहे हैं और धीरे-धीरे उनके जमीन पर कब्जा हो रहा है, उनकी जमीन उनसे छिन रही है, बेसिकली वो खतरे में हैं। क्यों? मैतेईस का आर्ग्यूमेंट यह है कि कुकी और नागा कम्युनिटीज के पास शेड्यूल्ड ट्राइब का स्टेटस है जो मैतेई कम्युनिटी के पास नहीं है। अब इसके चलते मैतेई कम्युनिटी हिल डिस्ट्रिक्ट्स में फ्रीली जमीन नहीं खरीद सकते हैं, बिजनेस वहां नहीं चला सकते हैं। लेकिन इंफाल वैली में Manipur क्या पूरे हिंदुस्तान से कोई भी आकर जमीन खरीद सकता है, कोई भी बिजनेस चला सकता है। तो मैतेईस कह रहे हैं कि वो जो 10% एरिया जो वैली वाला है वो भी उनके हाथ से चला जा रहा है, वो भी एरिया श्रिंक हो जा रहा है, अवसर उन्हें मिल नहीं रहे हैं।
और लैंड श्रिंकिंग के साथ साथ Manipur में बहुत सारे इलीगल कुकी इमिग्रेंट्स आ रहे हैं म्यांमार से। इस बात पर काफी विवाद है, जिससे पूरे स्टेट का डेमोग्राफी चेंज होने की बात हो रही है। ऊपर से ये इमिग्रेंट्स रिजर्व फॉरेस्ट्स में भी इंक्रोच कर रहे हैं, इलीगल पॉपी कल्टीवेशन कर रहे हैं। इसीलिए उनका मानना यह है कि इनके खिलाफ ये हिल्स में एक्शन बहुत ज्यादा जरूरी है। मैतेज अपने एंसेस्ट्रल लैंड, अपने ट्रेडिशन, अपने कल्चर, अपने लैंग्वेज को बचाना चाहते हैं और एक माइनॉरिटी नहीं तो वो बन जाएंगे। कुछ मैतई ग्रुप्स ने Manipur हाई कोर्ट में एसटी स्टेटस की मांग की, जो अगर मिल जाए तो रिजर्वेशन के साथ साथ मैतईज हिल डिस्ट्रिक्ट्स में जमीन खरीद पाएंगे, बिजनेस कर पाएंगे, तो फिर उनका विकास होने लगेगा, यह उनका मानना था। अब एक शॉकिंग जजमेंट आती है। एक सिंगल जज बेंच जस्टिस एम वी मुरलीधरन ने अपने जजमेंट में Manipur की स्टेट गवर्नमेंट को डायरेक्ट किया कि वो यूनियन गवर्नमेंट से मांग करे कि मैतईस को भी एसटी स्टेटस दिया जाए। बेसिकली मैतई ग्रुप्स की फेवर में एक बहुत बड़ी रूलिंग आती है। अब बहुत बड़ा सवाल यह आता है कि ऐसा जजमेंट देना क्या जस्टिस मुरलीधरन के अधिकार में भी था या नहीं? सुप्रीम कोर्ट ने खुद इस बात पर आपत्ति जताई है कि एक हाई कोर्ट के पास यह कंट्रोल है ही नहीं, ये उसके ज्यूरिसडिक्शन में आता ही नहीं है कि वो एसटी लिस्ट में चेंजेस की मांग भी कर सके या नहीं। पर हाई कोर्ट की इस एक चूक की वजह से जो टेंशन सिमर हो रही थी, जो डिसकंटेंट था, उसमें आग लग जाती है। चुराचंदपुर जो कि एक कुकी मेजॉरिटी शहर है, वहां पर सबसे पहले धरना प्रदर्शन शुरू होता है। उनका यह कहना है कि मैतेस के पास पहले से ही बेटर फैसिलिटीज हैं, ज्यादा उपजाऊ जमीन है, पॉलिटिकल कंट्रोल है। रिमेंबर स्टेट असेंबली में 60 में से 40 सीट्स मैतेई डोमिनेटेड है। स्टेट के ऑलमोस्ट सारे सीएम मैतेई रह चुके हैं, दो को छोड़कर। मैतेई लैंग्वेज को एट शेड्यूल में इंक्लूड भी किया गया है। और भाई कुकीज हमारे पास क्या है? हमारे पास तो हिल्स छोड़कर कुछ भी नहीं है। और ये एसटी स्टेटस ऐसा टूल है जिसके जरिए मैतेस की कोशिश यह रहेगी कि हमें हमारे हिल्स से, हमारे जमीन से, हमारे घर से बेदखल कर दिया जाए। चुराचंदपुर का जो प्रोटेस्ट होता है अब वो वायलेंट हो जाता है। उसके बाद condition increasingly day by day खराब होती रहती है और मैतई और कुकी ग्रुप्स के बीच में जंग छिड़ जाती है। अब उम्मीद है कि आप जानते हैं कि पिछले दो महीनों में रफली वहां कितना वायलेंस हुआ है, उतने डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन इतना तो शायद आपको मालूम होगा। Manipur में दर्द है, गुस्सा है और खौफ का माहौल है। कुकी मेजॉरिटी हिल डिस्ट्रिक्ट के ऑलमोस्ट सारे मैतई इंफाल वैली में आ चुके हैं और इंफाल वैली में जो कुछ कुकी थे वो हिल डिस्ट्रिक्ट वापस जा चुके हैं। स्टेट के अंदर ही अंदर डिफैक्टो पार्टीशन, एक विभाजन हो चुका है। सिचुएशन इतना खराब कैसे हुआ? सवाल बहुत सारे हैं और सवाल सब पर उठते हैं।
एक सवाल आपके मन में आ सकता है कि नागा ग्रुप्स क्या कर रही हैं इस पूरे कंट्रोवर्सी में। नागा ग्रुप्स भी तो चाहते हैं कि मैतईस को एसटी स्टेटस ना मिले, मगर इस वायलेंस में ब्रॉडली नागा ग्रुप्स इन्वॉल्व नहीं रहे हैं। अब आप पूछे क्यों? क्योंकि जो Manipur में चल रहा है वो सिर्फ वैली वर्सेस हिल नहीं, बल्कि साफ तौर से एक मैतई वर्सेस कुकी पोलराइजेशन है। ये इसलिए भी क्योंकि ज्यादातर मैतई कम्युनिटी में एक परसेप्शन है कि कुकी कम्युनिटी आउटसाइडर है जो म्यांमार से उनके स्टेट में घुस के आई है। सिचुएशन को बिगाड़ने में बीजेपी के chief minister Biren Singh government का भी एक बहुत बड़ा हाथ रहा है। देखिए, ऐसा नहीं है कि मैतईस के जो इश्यूज हैं वो जेन्युइन नहीं है, मगर इन इश्यूज को थोड़ी सेंसिटिविटी के साथ हैंडल करना होता है, थोड़ा बैलेंसिंग एक्ट करना होता है। क्योंकि कुकी कम्युनिटी का कहना है कि बीरेन सिंह एक मैतई मेजोरिटेरियन सरकार चला रहे हैं और कुकीज को जानबूझ के परसिक्यूट किया जा रहा है, क्योंकि भाई वोट्स तो दूसरे तरफ है ना। इन तीन मुद्दों का एग्जांपल देखिए, रिजर्व फॉरेस्ट, इमिग्रेशन और पॉपी कल्टीवेशन। कुकी कम्युनिटी का एलिगेशन यह है कि रिजर्व्ड फॉरेस्ट के नाम पर कुकी विलेजर्स को घेरा जा रहा है, उन्हें वहां से निकाला जा रहा है। इसी साल 20 फरवरी को चुराचंदपुर डिस्ट्रिक्ट में एक पूरे कुकी विलेज को उखाड़ कर फेंक दिया गया। क्यों? अरे फॉरेस्ट प्रोटेक्शन के नाम पर ना आप यहां नहीं रह सकते हो। इलीगल पॉपी प्लांटेशन को खत्म करने के लिए बीरेन सिंह सरकार ने हिल डिस्ट्रिक्ट में कई एकड़ जमीन जब्त किए हैं। चीफ मिनिस्टर बार बार नार्को टेररिज्म का आरोप लगा चुके हैं अलग अलग कुकी ग्रुप्स पर कि ये पॉपी प्लांटेशन को इंकरेज कर रहे हैं, उन पर उनसे वो टैक्स कमाते हैं ये कम्युनिटीज। अब ये बात सच है, पॉपी कल्टीवेशन वहां हो रही है और इससे डील भी करना चाहिए। इंडिया म्यांमार बॉर्डर एरिया में बहुत बड़ा सिस्टम मौजूद है ड्रग ट्रेड का, लेकिन इसको डील करने के लिए एक होलिस्टिक सोशियो इकोनॉमिक सोल्यूशन की जरूरत है। सिर्फ कोई एक कम्युनिटी को टारगेट करने से सोल्यूशन नहीं निकलने वाला। इससे बस हुआ यह है कि कुकीज और मैतेईस के बीच में फासला और भी ज्यादा बढ़ गया है। तीसरा प्रॉब्लम इमिग्रेशन का। बीरेन सिंह सरकार ने यह ऐलान कर दिया कि स्टेट में बहुत सारे म्यांमार से इलीगल इमिग्रेंट्स आ रहे हैं और इसी के वजह से एक एनआरसी टाइप वेरिफिकेशन ड्राइव की जरूरत है। और सोर्सेज के मुताबिक खास फोकस उन्हीं डिस्ट्रिक्ट्स पर दिया जाएगा जहां कुकी कम्युनिटीज ज्यादातर रहती हैं। हां, Manipur में म्यांमार से कुकी कम्युनिटीज के लोग माइग्रेट किए हैं, इसमें कोई डिबेट नहीं है, मगर याद रखिए कि कुकी कम्युनिटीज हमेशा से ही इन एरियाज में माइग्रेट करती आई हैं। हिंदुस्तान और म्यांमार के बॉर्डर बनने से पहले इनके एथनिक क्लैंस इनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं और माइग्रेशन बढ़ी इसलिए है क्योंकि म्यांमार में 2021 से सिविल वॉर के चलते बहुत सारे लोग वहां भागकर नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में शरण लेने आए हैं।
मिजोरम ने हजारों रेफ्यूजीज को शेल्टर दिया है। बाय the way, Mizoram की Home Minister ने प्राउडली यह कहा है कि जो चिन लोग म्यांमार से आए हैं वो हम मिजोस के भाई बहन हैं, और जस्ट because बीच में इंटरनेशनल बाउंड्री है और वो किसी ने खींच दी है, इसका मतलब यह नहीं है कि मुश्किल वक्त में हम अपने भाई बहनों को शेल्टर नहीं देंगे। यह दिखाता है कि कितना स्ट्रांग ethnic टाइज है। Manipur की सरकार ने उल्टा ऐसा कोई फैसला नहीं लिया और इसके बावजूद, कोई हेल्प ना होने के बावजूद स्टेट से Manipur की कुकी कम्युनिटी ने काफी सारे रेफ्यूजीज को शेल्टर दिया है। और उनका यह कहना है कि कोई इलीगल इमिग्रेंट नहीं है, ये हमारे ही भाई बहन हैं, रेफ्यूजीज हैं जो एक वॉर टॉर्न एरिया से भागकर हमारे पास आए हैं। Biren Singh सरकार को यह बात समझ नहीं आई कि कुकीज के लिए उनके ethnic ties international boundary से कई ज्यादा बड़े हैं, क्योंकि यह एक इमोशनल मामला है। और देखिए, अगर सिचुएशन इतनी कॉम्प्लेक्स होती तो सरकार को एक बैलेंसिंग एक्ट तो करना चाहिए था, कंसेंसस बिल्डिंग करना चाहिए था, long term socio economic solution निकालना चाहिए था। मगर Biren Singh सरकार ने किया क्या? सिर्फ मैतई पर्सपेक्टिव को रिप्रेजेंट किया और हालात बद से बदतर हो गए कि एक साफ परसेप्शन बन गया। अब मानो ना मानो कि कुकी कम्युनिटी तो यही मानती है कि स्टेट सरकार हमारे खिलाफ है, हमें इंक्रोचर मानती है, हमें ड्रग ट्रेडर मानती है, हमें इलीगल बुलाती है, हमें टारगेट करती है और हमारे जमीन पर अब कब्जा करना चाहती है। और अब यहां यूनियन गवर्नमेंट पर भी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लग गया है, खासकर कि पिछले दो महीनों। पहला सवाल तो यह कि जब Manipur में उन्हीं की सरकार के तहत इस तरीके का पोलराइजेशन चल रहा था, तब मोशा का चाणक्य नीति क्या कर रहा था? पोलराइजेशन रोकने के लिए क्या किया गया था? या ये उनके आशीर्वाद से ही ये पोलराइजेशन का स्क्रिप्ट यहां चल रहा था, क्योंकि दूसरे जगहों पर ऐसा ही स्क्रिप्ट चला है। फर्क बस इतना पड़ गया है कि Manipur में यह बैकफायर कर गया है। दूसरा सवाल ये, प्रेसिडेंट रूल कब लगाओगे? लार्ज स्केल वायलेंस होने के बाद Kuki group, civil society organisation, political parties, यहां तक कि नेबरिंग मिजोरम की सरकार ने भी कहा कि सबसे पहले Biren Singh की सरकार को यहां हटाइए, प्रेसिडेंट रूल लगाइए, ताकि कम से कम सबके बीच में कॉन्वर्सेशन तो शुरू हो कि लोगों को भी लगे कि सरकार अब सीरियस है। लेकिन आज तक यह बेसिक कदम भी नहीं उठाया गया। तीसरा शॉर्टकमिंग, Manipur में जो ये लॉन्ग टर्म मुद्दे हैं उन पर सेंटर का स्टैंड क्या रहा है? पॉपी कल्टीवेशन को लेकर इकोनॉमिक ऑल्टरनेटिव की पॉलिसी क्या है? म्यांमार सिविल वॉर रेफ्यूजीज को किसी सेंसिटिव रेफ्यूजी पॉलिसी के तहत क्या यहां लाया जा सकता है? भाषण देने में और इनसाइडर आउटसाइडर पॉलिटिक्स करने में तो हम नंबर वन हो सकते हैं, लेकिन अगर कोई कॉम्प्रिहेंसिव सेंसिटिव सोल्यूशन निकालना हो तो एकदम चुप्पी हो जाती है। और ये चुप्पी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। कैंपेन टाइम पे तो प्रधानमंत्री रैलीज करते हैं, वर्चुअल रैलीज करते हैं, Manipur में विकास और सूरज उगने की बात करते हैं, कहते हैं कि नई स्थिरता मिलेगी उनके आने के बाद। लेकिन यहां पूरी दुनिया घूम लिया और खुद Manipur जाकर एक ऑल पार्टी मीटिंग आप नहीं चेयर कर पाए। इलेक्शन रैली होता तो देखो कितनी जल्दी वहां पहुंच जाते। मजाक नहीं कर रहा हूं मैं, मजाक नहीं कर रहा हूं। ट्रिप से वापस आने के बाद देखिए क्या होता है, भोपाल पहुंचा जाता है, मेरा बूथ सबसे मजबूत प्रोग्राम में डेढ़ घंटे से ज्यादा बात किया जाता है, लेकिन Manipur के बारे में एक साउंड बाइट आपको ना मिलेगा।
हो सकता है कि यह डर इस बात का है कि अगर ओपनली इन्वॉल्व हो गए, कमिटमेंट दे दिया, फिर सिचुएशन और खराब हो जाती है, तो भाई आपकी जो पावन इमेज है उस पर चोट पहुँच जाएगी ना। इसीलिए ना कोई प्रेसिडेंट रूल और ना कोई बयान, ना कोई कमिटमेंट। पर कोई उन्हें यह बता दे कि ऐसे सिचुएशन में यह बहुत जरूरी है कि यह दिखे कि देश का प्रधानमंत्री, उसको फर्क पड़ता है, that he cares about the state. या शायद फर्क इसलिए नहीं पड़ता है क्योंकि भाई गिन चुन के Manipur में सीट्स कितने हैं लोकसभा के, केवल दो। पर बात दो सीट की नहीं हो रही है यहाँ, बात यहाँ हजारों ऑटोमेटिक राइफल्स की हो रही है जो चुरा लिए गए। बात हो रही है पचास हजार लोगों की जिनके घर उजड़ चुके हैं। अब बात यह हो रही है कि Amit Shah की एक ऑल पार्टी मीटिंग के बाद थोड़ी सी शायद वहाँ शांति की बहाली होगी। इनफॉर्मली Amit Shah ने Biren Singh को यह बोला है कि बस तुम कोशिश यह करो कि इंफाल वैली में पीस कायम रखे और हिल डिस्ट्रिक्ट में सेंटर आर्मी और पैरामिलिट्री फोर्स लगा देगी वहाँ शांति बहाल करने के लिए। पर सिर्फ आर्मी भेजने से सोल्यूशन नहीं निकलता है। काफी सारे ग्रुप्स आर्मी के साथ कॉर्पोरेट नहीं कर रहे हैं। हाल ही में एक वुमेन्स ग्रुप ने आर्मी कॉन्वॉय को ब्लॉक कर दिया और राइटर्स को शील्ड किया और बेसिकली आर्मी को ही सैबोटाज कर दिया। आर्मी भी बेबस हो रही है, स्टेटमेंट्स जारी कर रही है, ट्वीट कर रही है, लोगों से रिक्वेस्ट कर रही है कि भाई हम लोगों के साथ थोड़ा कॉर्पोरेट करो, नहीं तो पीस कीपिंग मिशन फेल हो जाएगा। ये सारे किस्से भी यही दर्शाते हैं कि एक पॉलिटिकल सॉल्यूशन के बगैर कोई भी पीस कीपिंग ऑपरेशन इफेक्टिव नहीं है। हमारी आर्मी बहुत पावरफुल है, लेकिन आप ऐसे अंधाधुंध गोली और फोर्स नहीं लगा सकते हो। तो भाई सोल्यूशन है क्या? जिनकी मौत हो गई वो तो वापस आने वाले नहीं है, लेकिन यह हो सकता है कि जो पचास हजार लोग डिस्प्लेस होकर बैठे हुए हैं उनकी कम से कम आप घर वापसी करा दो। और इसके लिए सॉल्यूशंस हैं, लेकिन पॉलिटिकल विल है कि नहीं है ये नहीं मालूम है, क्योंकि सबसे पहले तो आपको फिंगर पॉइंटिंग बंद करना पड़ेगा। हर कम्युनिटी के अंदर डाइवर्सिटी ऑफ ओपिनियन मौजूद है, अलग-अलग किस्म के लोग मौजूद हैं, अलग-अलग हरकतें होती हैं, लेकिन एक तरीके से किसी एक कम्युनिटी पर को फ्रेम करना, उनके लोगों को ब्लेम करना, यह पूरे मामले को और खराब कर देगा। इस पूरे मामले में सिर्फ फैक्चुअल रिपोर्टिंग होनी चाहिए, एग्जैजरेशंस और कंपैरिजन को अवॉइड करना चाहिए। और प्लीज इस चीज को बिल्कुल भी हिंदू वर्सेस क्रिश्चियन मुद्दा मत बनाने की कोशिश करो, जैसा कि IT cell ने कोशिश भरपूर की है। हाई लेवल मीटिंग करो, कांस्टेंट डायलॉग करो, प्रधानमंत्री मोदी को Manipur जाकर ऑल पार्टी मीटिंग चेयर करनी होगी और पब्लिकली Manipur की जनता को एड्रेस करना होगा, जिससे भाई जैसे वो वोट मांगते समय किया था उसी तरीके से कॉर्पोरेशन मांगना पड़ेगा। वोट मांगने की तरह कॉर्पोरेशन मांगिए, कंसेंसस बिल्ड करिए, क्यों नहीं कर सकते आप? देखिए, एक अग्रीएबल पॉलिटिकल सोल्यूशन सारी पार्टीज को डिस्कशन के बाद ही दिखने को मिलेगा। पर अगर सिविल ग्रुप्स की, खासकर की कुकी कम्युनिटी की मांग है कि Biren Singh को पहले आप हटाइए ताकि कंसेंसस का जो प्रोसेस है वो शुरू हो सके, तो बीजेपी को इसको भी सीरियसली कंसिडर करना पड़ेगा। या हर बार पॉलिटिकल या किसी भी लीडर को हटाने से पहले, चाहे वो दिल्ली में हो या चाहे वो Manipur में हो, इससे पहले आप दस बार सोचोगे और फिर बोल दोगे ना, इससे काम नहीं बनेगा। कुकी ग्रुप्स का यह कहना है कि एक सेपरेट जोलैंड स्टेट भी बनना चाहिए। सेपरेट स्टेट बने ना बने, वैली और हिल्स इकोनॉमिकली इंटरलिंक्ड हैं और आगे भी रहेंगी। यहां भारत सरकार को यह कोशिश करनी चाहिए कि पॉलिटिकल सोल्यूशन जो भी निकले दोनों कम्युनिटीज की शेयर्ड और इंटरलिंक्ड प्रॉस्पेरिटी हो। विकास के बारे में जो बात होती है वो ग्राउंड पर भी तो दिखना चाहिए। लास्टली, जो लोग सो कॉल्ड मेनलैंड इंडिया से कहलाए जाते हैं उन्हें अपने गिरबां में भी झांकने की जरूरत है। इस मेनलैंड इंडिया ने कर्नाटका इलेक्शन, आदि पुरुष और आए शाए न्यूज के बारे में कितना कुछ कहा है, कितना कुछ सुना है, कितने महीनों से हमने कहां फोकस किया है, Manipur के बारे में कितना फोकस किया है, क्या जानने की जरूरत है। मीडिया पर ब्लेम करने से हमेशा नहीं होगा, अपने आप से भी सवाल पूछना होगा। जरूरी यह है कि हम एज सिटीजन्स, हमारी सिविल सोसाइटी भी Manipur के साथ खड़े हो, उनकी मदद करने की बात करे और central Government पर भी थोड़ा प्रेशर डाले कि भाई कर क्या रहे हो। ये एपिसोड भी उसी दिशा में ही एक छोटा सा प्रयास है। और ये पॉइंट, अब मैं ये पॉइंट कह ही क्यों रहा हूं, सवाल ऑफ कोर्स मीडिया पर भी उठता है, क्योंकि मीडिया बहुत रेयरली जगती है जब नॉर्थ ईस्ट की बात आती है। तो जब पीपल का इंटरेस्ट होगा, जब लोग सवाल पूछेंगे, तो ऑब्वियसली मीडिया भी नॉर्थ ईस्ट को काफी कवर करेगी। ये एपिसोड थोड़ा सा लंबा है मगर जरूरी है। अगर आप चाहते हैं कि Team Deshbhakt नॉर्थ ईस्ट पर और भी ऐसे वीडियोस बनाए, नॉर्थ ईस्ट के हिस्ट्री और पॉलिटिक्स के बारे में भी ऐसा बनाए, तो प्लीज आप कमेंट्स पर इस चीज को मेंशन कर सकते हैं, ये सपोर्ट आप दिखा सकते हैं। एक छोटा सा चलो एन ई लिख दो for north east comment section पे, पता तो चले कि कितने लोगों ने एपिसोड लास्ट तक देखा भी है। मुझे ज्यादा एक्सपेक्टेशन तो नहीं है, आप मुझे गलत साबित कर सकते हैं। और अगर आपने एपिसोड एंड तक देखा है, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो जरूर आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं, ज्वाइन बटन दबा सकते हैं नीचे, या फिर patreon dot com slash the deshbhakt पर जाकर एक एनुअल मेंबर भी बन सकते हैं और एक्सक्लूसिव पर्क्स भी अनलॉक कर सकते हैं। Deshbhakt की तो यही उम्मीद रहेगी कि भाई Manipur में सिचुएशन, अब सरकार थोड़ा इसको और एग्रेसिवली और एक्टिवली देखे और वहां पीस की बहाली हो। Many thanks for watching.